नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Krishna Academy के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है कृष्णा मिश्रा। दोस्तों आज हम लोग KVS के सिलेबस का डिस्कशन करेंगे और डिटेल डिस्कशन करेंगे कि किस सब्जेक्ट में कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना है, ठीक है, और कौन सा सब्जेक्ट कितने नंबर का आएगा। और ये पूरा सिलेबस आपका हिंदी में है। इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है ताकि कोई भी आपको कंफ्यूजन ना रहे। जो भी आप लोग, क्या होता है ना कि आप लोग वही क्वेश्चन पूछते हैं जो ऑलरेडी मैं उस वीडियो में बनाया रहता हूं, तो आप एक बार वीडियो को कंप्लीट देखा करिएगा क्योंकि आपको फिर कोई डाउट ही नहीं रहेगा, फिर आप कमेंट करके कोई क्वेश्चन नहीं पूछ पाएंगे। इस तरीके की वीडियो मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए आज की बात करते हैं KVS के सिलेबस के बारे में। हालांकि सुनने में यह भी आ रहा है कि KVS का इस बार का जो सिलेबस है वो चेंज होने वाला है और उसमें क्या क्या चेंजेज होगा ये तो नोटिफिकेशन आने पे ही पता चलेगा। लेकिन पिछली बार सिलेबस में क्या क्या चीजें आपसे पूछा गया था, कौन सा सब्जेक्ट कितने नंबर का आया था, किस सब्जेक्ट में कौन कौन सा टॉपिक आया था, उसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे, ठीक है। अपनी पढ़ाई आप लोग स्टार्ट कर दीजिए। जो भी आप लोग का कंफ्यूजन है वो आपको पांच दिसंबर के जिस दिन नोटिफिकेशन आ जाएगा, फाइनली फॉर्म फिलअप होना शुरू हो जाएगा, उस दिन आपको सब कुछ क्लियर पता चल जाएगा। और मैं सब कुछ आपको धीरे धीरे एक एक वीडियो में आपके जितने भी डाउट है छोटे छोटे वीडियो में मैं आपको बताता चलूंगा। तो आज का वीडियो थोड़ा लंबा होगा क्योंकि सिलेबस का पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे, हर एक टॉपिक का डिस्कशन करेंगे, हर एक सब्जेक्ट का। तो इसको आराम से धैर्य से आपको देखना है। आप सभी को पता है कि जो KVS में जो क्वेश्चन आता है एक सौ पचास क्वेश्चन आता है एक सौ पचास नंबर का, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का आपका रहेगा। समय कितना है? एक सौ पचास मिनट, यानी कि एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में आपको एक मिनट का समय भी दिया जाएगा। परीक्षा का माध्यम क्या होगा? तो परीक्षा का माध्यम हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होता है, यानी इंग्लिश में भी पेपर दे सकते हैं आप और हिंदी में भी दे सकते हैं, ठीक। और इस बार अगर पेपर का जो मोड होगा वो क्या होगा? सीबीटी मोड, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, यानी कि ऑनलाइन पेपर होगा। पिछली बार पेपर जब दो हज़ार बीस में इसका एग्जाम हुआ था, तो दो हज़ार बीस में जब इसका पेपर आया था दोस्तों, तो ये दो हज़ार अठारह में, सॉरी दो हज़ार अठारह में जब पेपर हुआ था इसका, तो वो किस मोड में हुआ था? वो हुआ था ऑफलाइन मोड में। लेकिन इस बार मोड क्या है? इस बार इसका सीबीटी मोड है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड है, ठीक। इसमें दो तरीके का पेपर होता है, हालांकि पेपर एक ही होता है, उसमें पेपर वन पेपर टू करके एक खंड दिया रहता है, सेक्शन में डिवाइड होता है। तो पेपर वन में आता है आपका सामान्य अंग्रेजी, दस क्वेश्चन आएगा दस नंबर का। उसी तरीके से सामान्य हिंदी आपका आता है दस क्वेश्चन दस नंबर का, ठीक है। उसी तरीके से पेपर टू में आपका आता है दस नंबर का सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर। देखिए अब इसमें दस नंबर दस क्वेश्चन में ही आपका करंट अफेयर भी आएगा और आपका सामान्य ज्ञान भी आएगा। और पिछली बार दो हज़ार अठारह के पेपर में इन दस क्वेश्चन में से चार क्वेश्चन करंट का आया था, ठीक है, करंट का आया था, और आपका छह क्वेश्चन जो था वो जीएस सेक्शन का था, यानी कि सामान्य अध्ययन का था। तो ये आप याद रखिए, यानी कि कहने का मतलब ये है कि पिछली बार के जो पेपर हुआ था उसमें करंट अफेयर का वेटेज कम था, क्योंकि सिर्फ चार ही क्वेश्चन थे, बाकी जो छह क्वेश्चन थे वो आपके जीएस से आए थे। तो मैं आपको पूरी स्ट्रेटजी बताऊंगा, हर एक इसके लिए मैं अलग से वीडियो बताऊंगा कि किस सब्जेक्ट को आपको कितना ध्यान देना है और किस सब्जेक्ट पे ज्यादा फोकस करना है, ताकि आप पहली बार में ही kvs को पास कर जाएं। ठीक, रीजनिंग के दस क्वेश्चन आते हैं दस नंबर के, कंप्यूटर के भी दस क्वेश्चन आते हैं दस नंबर के। उसके बाद से शिक्षा शास्त्र, शिक्षा शास्त्र यानी कि सी डी पी से बीस क्वेश्चन आता है बीस नंबर का, यानी कि ये हो गया आपका कितना, बीस दस तीस, तीस दस चालीस, चालीस दस पचास, दस साठ, दस सत्तर, सत्तर क्वेश्चन तो इधर आ गया, ठीक है। और अस्सी क्वेश्चन आता है आपके संबंधित विषय में, और इस अस्सी बीस अस्सी में अस्सी क्वेश्चन में कौन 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 सा सब्जेक्ट है, तो आपका साइंस है, ठीक है, साइंस सब्जेक्ट है। उसी तरीके से आपका मैथ है, मैथ आपका बीस नंबर, साइंस बीस बीस क्वेश्चन, मैथ बीस क्वेश्चन बीस नंबर का। उसी तरीके से ईवीएस, ईवीएस भी आपका आता है बीस क्वेश्चन, यानी बीस क्वेश्चन यानी कि बीस नंबर का, ठीक है। तो ये हो गया साठ। और दस दस क्वेश्चन का आपका इंग्लिश और हिंदी आता है, यानी दस दस बीस यानी हो गया अस्सी क्वेश्चन, ठीक है। उसका भी सिलेबस हम लोग देखेंगे। तो अब आते हैं KVS पीआरटी के लिए जो विषय से संबंधित है उसमें, जैसे पेपर वन में जैसे आपका जनरल इंग्लिश में क्या क्या पूछा जाएगा, तो जनरल इंग्लिश में आपका आर्टिकल पूछा जाएगा, नरेशन पूछा जाएगा, प्रीपोजिशन पूछा जाएगा, पंक्चुएशन पूछा जाएगा, कंप्रीहेंशन पूछा जाएगा, फिलिंग इन the blanks पूछा जाएगा, एडवर्ब पूछा जाएगा, एरर एरर करेक्शन पूछा जाएगा, सेंटेंस रीअरेंजमेंट पूछा जाएगा, unseen passage, vocabulary, antonym, synonym, idiom phrase, tense, adjective, modals, voice, subject verb agreement. देखिए अब मैं एंटोनिम सिनोनिम्स का, वोकैबुलरी का जो सेक्शन है आपका, जैसे कि एंटोनिम सिनोनिम हो गया, इडियम फ्रेज हो गया, इन सब के लिए मैं अपने टेलीग्राम पे इसी चैनल के नाम से, Krishna Academy के नाम से ही हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहां पे मैं डेली डेली दस दस इंग्लिश के वर्ड में प्रैक्टिस करा रहा हूं। यानी डेली मैं आपको टेलीग्राम पे दस इंग्लिश के एंटोनिम, सिनोनिम्स और इडियम फ्रेज देता हूं, तो आप वहां से उसको तैयार करते जाइए। डेली दस दस भी तैयार करेंगे तो आपका चार महीने में अच्छा खासा आपका एंटोनिम सिनोनिम्स तैयार हो जाएगा और इडियम फ्रेज भी तैयार हो जाएगा, तो घबराने की जरूरत नहीं होगी, ठीक। अब बात कर लेते हैं सामान्य हिंदी। तो सामान्य हिंदी में और क्या क्या पूछ रहा है, तो सामान्य हिंदी में आपका पूछेगा भाषा, ठीक, संज्ञा, सर्वनाम एवं एवं सर्वनाम पूछेगा, ठीक, एवं विशेषण, क्रिया, अव्यय, वचन, लिंग, उपसर्ग एवं प्रत्यय, वाक्य निर्माण, पर्यायवाची, विपरीतार्थक शब्द, अनेकार्थी, समानार्थी शब्द, विराम चिन्हों की पहचान एवं उपयोग, मुहावरे एवं लोकोक्तियां, अलंकार, संधि, तत्सम तद्भव, देशज विदेशज और समास। देखिए इसमें से मैंने आपको समास टॉपिक बहुत बेहतरीन सके। मेरा जो पढ़ाने का तरीका है दोस्तों, मैं सोचता हूं आपको बहुत कम समय में इतनी सॉलिड चीज दे दूं जिससे आपका एग्जाम क्लियर हो जाए, ठीक है। समास मैंने बहुत कम समय में आप लोगों को पढ़ाया है, मुश्किल से चालीस मिनट में पूरा समास खत्म कर दिया है। वहीं तत्सम तद्भव मैंने सिर्फ और सिर्फ बीस मिनट में पूरा तत्सम तद्भव पढ़ा दिया आपको। और जो मैंने ट्रिक बताया ना तत्सम तद्भव, उससे आप एक हजार तत्सम या एक हजार या दस या पांच हजार तत्सम आप आसानी से पहचान जाएंगे। ऐसा ट्रिक मैंने आपको बताया है। तो इसी तरीके से मैं आपको हिंदी में करा दूंगा, तो आपको लोड लेने की जरूरत नहीं है। क्या क्या चीजें पढ़ना है, कौन कौन सी बुक फॉलो करना है, ये सब मैं आगे भी आपको बताता रहूंगा। यानी कि मैं जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता तब तक मैं आपको एक एक चीज एक एक चीज गाइड करता रहूंगा, ताकि आप उसी तरीके से बस तैयारी करते, ईमानदारी से तैयारी करते रहिए दोस्तों। जिस तरीके से जिस तरीके से सिलेक्शन होता है उसी तरीके से आपका बहुत बेहतरीन तरीके से सिलेक्शन हो जाएगा इस KVS एग्जाम में, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ठीक है। तो ये हो गया हिंदी का, ये हो गया इंग्लिश का। अब आते हैं सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर में क्या पूछेगा। तो सामान्य करंट अफेयर की बात करें तो पुरस्कार, पुस्तकें पुस्तकें और उनके लेखक से क्वेश्चन पूछेगा, खेल से क्वेश्चन पूछ सकता है, इतिहास से क्वेश्चन पूछेगा, इतिहास में प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, भूगोल से क्वेश्चन पूछा जाता है, समसामयिक मामले, राजनीतिक, जनसंख्या एवं जनगणना, ये मैं आपको करा दूंगा, भारतीय कला एवं संस्कृति एवं विविध, इनसे क्वेश्चन पूछा। देखिए KVS एग्जाम की बात करें ना तो KVS एग्जाम में super tet की तरह करंट नहीं पूछता। KVS super tet में आपका करंट पर बीस क्वेश्चन आता है, लेकिन KVS में सिर्फ चार या पांच क्वेश्चन आता है। तो आपको करंट अफेयर पे फोकस बहुत नहीं करना है, ठीक है। ज्यादातर फोकस करना है आपको जीएस वाले पोर्शन पे। और जीएस में भी किस सब्जेक्ट पे, हिस्ट्री और ज्योग्राफी में, क्योंकि पिछले ईयर का अगर पेपर देखेंगे तो आठ से दस क्वेश्चन आपका आया है ज्योग्राफी से, ठीक, और हिस्ट्री से, मॉडर्न हिस्ट्री से बहुत क्वेश्चन आया है। और मॉडर्न हिस्ट्री मैंने आपको बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाया। अगर आप मेरे वीडियो का मॉडर्न हिस्ट्री मेरा वीडियो देख लेंगे, मैं यकीन के साथ कह सकता हूं दोस्तों कि KVS KVS में आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, एक भी क्वेश्चन, क्योंकि वो वो जो नोट्स है ना वो आपका एनसीईआरटी और प्लस स्टैंडर्ड बुकों से बुकों से लेकर बनाया गया है फैक्ट को, तो आप उसको आसानी से फॉलो कर सकते हैं और बहुत बेहतरीन तरीके से आपको मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ाया गया है। तो आपको कैसे क्या पढ़ना है वो सारी चीजें आपको बताई जाएंगी। अब आते हैं रीजनिंग में, ठीक है, और इसका मैं चैप्टर वाइज भी एनालिसिस कराऊंगा कि रीजनिंग में कहां से क्वेश्चन आया है, हिंदी में कहां से क्वेश्चन आया है प्रीवियस ईयर में, कंप्यूटर से क्वेश्चन किस तरीके से आया है, ये सब मैं आपको कराऊंगा। बिल्कुल भी लोड लेने की जरूरत आपको नहीं है। अब बात करते हैं तर्क शक्ति यानी कि रीजनिंग में, तो आता है क्वेश्चन, पहला टॉपिक है दर्पण चित्र यानी कि मिरर इमेज, ठीक, डायरेक्शन टेस्ट यानी कि दिशा परीक्षण से क्वेश्चन आएगा, पहली बैठक एवं बैठ, पहली एवं बैठक व्यवस्था यानी कि सिटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चन आएगा, युक्तिवाच्य युक्तिवाच्य और डेटा पर्याप्तता से क्वेश्चन आएगा यानी कि डेटा सफिशिएंसी से क्वेश्चन आएगा, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन आएगा, ब्लड रिलेशन यानी कि रक्त संबंध यानी कि ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन आएगा, क्रम व्यवस्था।
क्रम व्यवस्था से क्वेश्चन आएगा, अब अक्षरांकीय श्रृंखला से क्वेश्चन आएगा और तार्किक शक्ति से क्वेश्चन आएगा। हालांकि आप कहेंगे तो इसका मैं इंग्लिश में इंग्लिश में मैंने डाला हुआ है, मतलब इसका टॉपिक मेरे करंट मेरे टेलीग्राम चैनल पे, तो वहां से भी आपके मेरे टेलीग्राम चैनल से जाके Krishna Academy इसी इसी चैनल के नाम से मेरा टेलीग्राम भी है, तो आप वहां से जाके जुड़ सकते हैं। अब बात करते हैं कंप्यूटर से क्वेश्चन में क्या क्या पूछा गया। तो कंप्यूटर से संक्षिप्तीकरण यानी कंप्यूटर का जो शॉर्ट नेम होता है वो पूछ लेगा, बुनियादी कंप्यूटर शब्दावली, शॉर्टकट, वेब प्रौद्योगिकी, डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली, ब्राउजर और खोज इंजन, इंटरनेट, सामाजिक नेटवर्किंग की सामान्य अवधारणा, कंप्यूटर मेमोरी या भंडारण उपकरण, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर हार्डवेयर कंप्यूटर का इतिहास और मूल्यांकन, पीढ़ी और प्रकार और कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब आते हैं शिक्षा शास्त्र यानी कि सी डी पी से। सी डी पी से को कौन कौन सा टॉपिक पूछा जाएगा? तो सी डी पी से पूछा जाएगा बच्चों का बचपन और विकास यानी अभिवृद्धि और विकास, शारीरिक गतिशीलता, गतिशील और सामाजिक और भावनात्मक विकास एवं सिद्धांत। ठीक, उसके बाद से अगला है कि शिक्षा और पाठ्य चर्चा यानी कि सीखना, सीखने सीखने वाला और शिक्षण, ज्ञान और पाठ्यक्रम, व्यक्तिगत विकास की सुविधा, शिक्षण में आवेदन, ज्ञान और पूछताछ के तरीके, शिक्षार्थी और उनका संदर्भ, शैक्षणिक अभ्यास और शिक्षा में आई सी टी सीखने की प्रक्रिया, पाठ्यक्रम के प्रकार, कक्षा में पाठ्य चर्चा परि परिप्रेक्ष्य। ठीक, उसी तरीके से अगला है कि कार्य प्रणाली, भाषा और भाषा और उसके कौशल को समझना यानी कि सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना और प्रारंभिक साक्षरता, भाषा और संचार, शिक्षण के लिए योजना, कक्षा प्रबंधन, निदान एवं उपचारात्मक शिक्षण। और चौथा है हमारा सेक्शन इसमें कि विविधता, लिंग एवं समावेशी शिक्षा, समावेशी शिक्षा, समावेशी शिक्षा, ठीक है, समावेशी शिक्षा के में जो सब टॉपिक है वो क्या क्या है, तो समावेशी शिक्षा है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, ठीक। उसी तरीके से हमारा अगला है कि विविध पृष्ठभूमि, लिंग, स्कूल और समाज और सीखने की अक्षमता, यानी ये सब आपका टॉपिक है आपका शिक्षण शास्त्र में। ठीक है दोस्तों, तो ये सब चीजें आपको पढ़ना है। ठीक है, संबंधित विषय में की बात करें जो आपका अस्सी नंबर का जो आता है पोर्शन, उसमें आपको भी दस नंबर का दस नंबर का हिंदी है और दस नंबर का इंग्लिश है। तो उसमें अगर बात करें तो उसमें भी आपसे भाषा, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया अव्यय, वचन, लिंग, उपसर्ग, प्रत्यय, वाक्य निर्माण, पर्यायवाची, विपरीतार्थक, अनेकार्थक, समानार्थी शब्द, विराम चिन्हों की पहचान एवं उपयोग, मुहावरे एवं लोकोक्तियां, अलंकार, संधि, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज शब्द, समास, पद परिचय, अपठित गद्यांश, भाषा शिक्षण की विधियां, यानी ये सभी चीजें आपको वही मिलेंगी। यानी कहने का मतलब ये है कि बीस नंबर की हिंदी और बीस नंबर का इंग्लिश आपके पेपर में आएगा। दस दस क्वेश्चन आपका हिंदी का पार्ट वन में, दस क्वेश्चन आपका सब्जेक्ट कंसर्न में रहेगा। उसी तरीके से दस क्वेश्चन पार्ट वन में और दस सब्जेक्ट दस क्वेश्चन आपका इंग्लिश का सब्जेक्ट कंसर्न में रहेगा। वही टॉपिक यहाँ पे भी है, verb, tense, adjective, modal, voice, subject verb arrangement, articles, narration, preposition, punctuation, comprehension, filling in the blanks, adverb, error correction, sentence rearrangement, unseen passage, vocabulary, antonyms, synonyms, idiom, phrase, method of method of teaching at the elementary level, यानी कि इसमें थोड़ा सा आपसे पेडागॉजिकल क्वेश्चन भी पूछ लिया जाएगा। अब आते हैं सामान्य विज्ञान। सामान्य विज्ञान में क्या आएगा तो जीवमंडल यानी कि बायोलॉजी से। सामान्य विज्ञान में के क्वेश्चन कितने रहेंगे तो बीस क्वेश्चन रहेगा आपका बीस नंबर का, यानी ठीक है बीस क्वेश्चन बीस नंबर का, जिसमें जीवमंडल, ब्रह्मांड, पदार्थ, गति, भोजन, पौधे और जानवर, बल और गति, परमाणु, गैस, ऊर्जा, त्वरण, हमारा देश, हमारा पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन, ये सभी टॉपिक आपके रहेंगे। और KVS का सिलेबस के की बात की जाए तो KVS यानी केंद्रीय विद्यालय के टीचर की वैकेंसी में इतना जबरदस्त अच्छा एक अच्छी चीज ये है कि अपने के सिलेबस से बाहर क्वेश्चन नहीं पूछता, यानी जो भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा वो सिलेबस के दायरे में ही पूछेगा। super tet की तरह नहीं कि बस मॉडर्न हिस्ट्री दिया है और क्वेश्चन आ गया एंशिएंट हिस्ट्री से, इसमें ऐसा नहीं होता, ठीक है। इसमें आपसे वही चीजें पूछेगा, वही टॉपिक से क्वेश्चन आएगा जो सिलेबस में मेंशन है, उसके अलावा आपसे एक भी क्वेश्चन आपसे बाहर नहीं पूछा जाएगा, ठीक। अब तो ये हो गया आपका जीव विज्ञान। सामान्य विज्ञान यानी कि जनरल साइंस से क्वेश्चन कितना आएगा, बीस क्वेश्चन आएगा बीस नंबर का। ये ये टॉपिक है, इसको मैं बहुत आराम से कराऊंगा आपको, बहुत बढ़िया से कराऊंगा ताकि आप अच्छा से अच्छा स्कोर कर पाए। अब आते हैं सामान्य गणित की। तो सामान्य गणित में बात करें तो संख्या प्रणाली यानी कि number system, L C M H C F यानी कि लघुत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक, ज्योमेट्री से क्वेश्चन आएगा, क्षेत्रमिति से क्वेश्चन आएगा यानी कि मेंसुरेशन से क्वेश्चन आएगा, लाभ और हानि ये मैंने आपको पढ़ाया, ये प्रॉफिट लॉस पढ़ाया, ये ये टॉपिक मैंने क्लियर करा दिया है। एवरेज से क्वेश्चन आएगा, प्रतिशत प्रतिशत भी मैंने पढ़ा दिया है आपको, ठीक। अनुपात और अनुपात और समानुपात से क्वेश्चन आएगा, गति से क्वेश्चन आएगा, दूरी एवं समय से आएगा, ठीक है, यानी कि टाइम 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 डिस्टेंस और दूरी से क्वेश्चन आएगा, सी आई और एस टी से क्वेश्चन आएगा, यानी सी आई यानी कि आपका क्या है कि सी आई यानी कि सिंपल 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 इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट से क्वेश्चन आएगा, रैखिक समीकरण से क्वेश्चन आएगा, आकार और माप से क्वेश्चन आएगा, आदि सब चैप्टर है, यानी कि इसमें बहुत सारे चैप्टर हैं, वो एक एक करके हम लोग देख लेंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ई वी एस का।
अब पर्यावरण एक ऐसा पोर्शन है ना इस जिसमें सिर्फ आपसे पर्यावरण नहीं पूछा जाएगा, और मैथ भी आपका बीस क्वेश्चन बीस नंबर का आएगा, ठीक। पर्यावरण भी बीस क्वेश्चन बीस नंबर का आपका आएगा, ठीक है। पर्यावरण में आपसे सिर्फ ई वी एस नहीं पूछा जाएगा, पर्यावरण में आपसे पॉलिटी भी पूछा जाएगा, ठीक है। आपसे पर्यावरण में आपसे ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, पर्यावरण में आपसे आपसे जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, पर्यावरण में आपसे हिस्ट्री से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। यानी जी एस की KVS एग्जाम में जी एस की अच्छी खासी भूमिका है, तो जी एस को आपको अच्छे से पढ़ना है। किस सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है, जब हम टॉपिक वाइज एनालिसिस करेंगे प्रत्येक चैप्टर का, एक तो बस मैं ऐसे सिलेबस आप लोग को बता रहा हूं, जब चैप्टर वाइज हम लोग डिस्कशन करेंगे यानी टॉपिक वाइज, तब मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। अब लोकतंत्र में, अब इसमें क्या है लोकतंत्र, अभी लोकतंत्र किसका टॉपिक है, पॉलिटी का टॉपिक है, तो लोकतंत्र आपका पॉलिटी का है। पंचायत भी आपका आपका आता है, आर्टिकल चालीस संबंधित है पंचायत से, ये भी आपका पॉलिटी का टॉपिक है। जनसंख्या वृद्धि, तो जनसंख्या वृद्धि इकोनॉमिक्स का टॉपिक है। रोग, ये डिजीज किससे है, तो बायोलॉजी का टॉपिक है। प्राकृतिक आपदाएं किससे हैं, तो ये आपका ई वी एस से क्वेश्चन आ गया, ठीक। वायु, जल, मिट्टी संसाधन विकास, भारत का नक्शा, ये सब क्या है, ये सभी टॉपिक आपका ज्योग्राफी से है। ज्योग्राफी से पिछले साल आठ से दस क्वेश्चन आपके क्वेश्चन आए हुए हैं। फिर राष्ट्रीय राष्ट्रीयता और राष्ट्रीय आंदोलन, देखिए राष्ट्रीयता और राष्ट्रीय आंदोलन कहां से है, हिस्ट्री का टॉपिक है, मॉडर्न हिस्ट्री का, जो मैंने आपको कंप्लीट पढ़ा दिया है, ठीक है। उसी तरीके से संस्कृति, पंचवर्षीय योजनाएं, ये सभी क्या है, पंचवर्षीय योजनाएं इकोनॉमिक्स का टॉपिक है। परिवहन भी आपका इकोनॉमी का टॉपिक है, परिवहन एवं संचार आदि, ये सभी इकोनॉमी का टॉपिक है। यानी कि आपका ई वी एस में आपसे सिर्फ ई वी एस ना पूछ के ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, हिस्ट्री से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक, पॉलिटी से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसी तरीके से इकोनॉमी से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपका बायो से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। यानी कि इतनी जगहों से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा बायोलॉजी में, तो आपको ये सब चीजें तैयार करके जाना है, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग का जो सिलेबस की डिमांड थी कि सर इंग्लिश में इसका इंग्लिश के में सिलेबस मिल रहा है, हिंदी में दीजिए, तो मैंने आपको हिंदी में सिलेबस दे दिया है। हालांकि इस बार सिलेबस चेंज भी होगा, तो जो चेंजेज हो गए सिलेबस में, अगर कुछ मान लीजिए चेंज होता है या नहीं होता है, तो अगर कोई चेंज होगा तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या सब्जेक्ट चेंज हुआ है और कौन से क्वेश्चन को कितने में चेंज हुआ आप और क्या क्या चेंजेज हो सकते हैं, इस पे भी मैं वीडियो आपको बनाऊंगा। तो आप लोग को घबराने की जरूरत नहीं है। ये पिछले साल का पेपर था, पिछले साल का जो सिलेबस था जो मैं आपको आज दे रहा हूं, इसको आप लोग अच्छे से देख लेना है, अच्छे से तैयारी करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा सिलेबस क्या चेंज हो रहा है ये पता चल जाए, उसके बाद से आपकी क्लासेस बहुत बेहतरीन तरीके से शुरू कर दी जाएंगी, तो आपको बिल्कुल भी लोड नहीं देना है। आपका एग्जाम अप्रैल और मई में है, कब है? अप्रैल और मई के बीच में आपका एग्जाम होगा, ठीक है, अप्रैल और मई में, तो आपके पास टाइम है। तो ये जो एक्साइटमेंट है ना, इसको आप लोग बचा के रखिए, आपको कम से कम अप्रैल मई तक बचा के रखना है, क्योंकि क्या होता है ना, जनरली आप लोग एक से दो महीने बहुत ज्यादा एक्साइटेड होते हो, यानी कि दो चार दिन जैसे ही एक्साइटेड हो, उसके बाद जैसे ही एक महीना बीतता है, फॉर्म भर के एक महीना बीत जाता है, तो आप लोग सुस्त पड़ जाते हो। लेकिन अगर इस बार सिलेक्शन लेना है दोस्तों तो आपको इस बार सुस्त नहीं पड़ना है, अच्छे से मेहनत करना है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।